तो गुड मॉनिंग माग्चे लेक्चेर्स मदे आपन पाईला टोपिक मंजे टोपिक नमबर थ्री तो टिगनामेट्री फंक्षन आपन वेवस्तित घेट लेला है बरोबर आता तेचा नंतर येचे पूर्चा टोपिक मंजे आपना लगेचा है तो आहे पेर सोब स्ट्रेट लाइन टोपिक नमबर फोर आए पन तेचे आगोदर आपन आक्राइव मधी पाईलेला है स्ट्रेट लाइन तेचे लाइन मदे आपन जेनरल इक्वेशन आप लाइन तेचे डिपरेंट फार्म आपन घेटलेलेद लाइन से बरोबर आए तेया मधी में आता एक एक इक्व अपन अपन घेटलेला है तेया मधी हे एक्वेशन आपनल अपराय चाये खोंचर एक्स प्लस बी वाई प्लस चीजग वस्टू जीरो अता आपन स्टेटमेंट पाईलेपाऊं स्टेटमेंट काई दिलेले बगा पाईले थेरम चर देच्वेशन इव इंटो वीग जीरो जर आपन आपनला प्रूव काय करेंचाये एव इंटो वीग वस्टू जीरो तेया चाये खोंबाई एक्वेशन इव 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 कुंत तरU is equals to zero अन्य दुसर कोंत तरU is equals to zero hear down lines आपन गेटल्या त्या down lines आपन ड्रॉख के लिया पाई-ली line 1u is equals to zero गेटल्य दुसरी line 2u is equals to zero गेटल्ये क एकोन आपन 2 lines गेटल्या त्या मजेद पाई-ली lines अपन एक्षेटल्या तेचा equation आपन गेटलाए A1X plus B1Y plus C1 is equals to 0 त्यांसक्वद्धतिन point V मझे lines V A2X plus B2Y plus C2 is equals to 0 अन्थी तेचा वर्न आपन एक point गेटला तो point कोंचाए P of X1Y1 मझे या line वर्ति एक point आपन गेटला P of X1Y1 तर का होता B the point on the line U is equals to 0 बरोबर आए तो point तेचा line वर्के आए U is equals to 0 चा बरोबर तरफो X1Y1 satisfy the equation मझे यूचे equation तो point का है करेल? satisfy करेल तर equation का है A1X plus B1Y plus C1 is equals to 0 तर आपन लगाए प्रूँ करेचा है we have to show that X1Y1 satisfy this equation means U is equals U into V is equals to 0 तो point का है केला पाई जये? satisfy केला पाई जये? कुंते equation ला? तर U into V is equals to 0 या equation ला satisfy केला पाई जये? तर आपन शुरुवा तिला पहली point मझे पहला लाइन आपन पुट केला A1X plus B1Y plus C1 A2X plus B2Y plus C2 is equals to 0 प्रूँ काहे करेचा अपनला U into V is equals to 0 करेचा है मनो में U ची किम्मत लेली V ची किम्मत लेली त्यान अंतर आपन हा point साटिस्फाइ करतो है मझे equation कौंचा लेला आपला A1X plus B1Y plus C1 is equals to 0 आहे मझे याची वी values आपनला काहे पुट करता है ते? 0 दुषरी वेली आपनला अज इस पुट केली 0 न मल्टिप्लाई केला इस एक्वेशन विचिज इक्वास तो काल 0 आला मन्जेच the point X1Y1 satisfy the equation U into V is equals to 0 कौंथा पॉइंट गेटला आपन एक लाइन गेटली U is equals to 0 पॉइंट अला आपला X1Y1 जर आता V is equals to 0 केटलाई अठटोपाइंट हो इल तुमचा X2Y2 मैंजेच आपन काई पॉगेला इस पूगेच आपन काया पॉगेला U is equals to 0 सATISFY THE EQUATION आइ U into V is equals to 0 है EQUATION आपन पॉगेला आपन फॉगेला आपनला पुगेला Q 30 आपनला प्रूव करता हील आनि तेची सुद्धा वैल्यूस कुम्ची का हो हील आल्सो वी आउट प्रूव दे लाइन्स V is equal to 0 satisfy the equation U into V is equal to 0 मजे एक कुन आपन दोन लाइन्स वर्ती दोन पॉइंट गेटले आनि ती वैल्यूस दोनी वैल्यूस आपन काई प्रूव केल्या U into V is equal to 0 आपनला प्रूव करेचा हो तो बरूबरा है तैचा नंतर जर समझा आपन एक वेगला पॉइंट गेटला तो पॉइंट आहें R दोनी पॉइंट पेक्षे वेगला R चा आपन मजे पहला पॉइंट P आणि दुसरा पॉइंट Q हे सुड़ून एक पॉइंट आपन गेटलेला R मजे X1, Y1 B 80 points which satisfies the equation कोंते एक्वेशन साटिस्फाई कराइचा है अपनला U into V is equal to 0 कराइचा है पन इता आपन दुनी values पॉइंट के लिए U चा आणि V चा त्या दिलेला points साटि मजे R point दिला आपला X1, Y1 आपन आगोदर चाहेचा मेंदे काई गेटला होता values फक्त काई गेटली होती X आणि YS गेटली होती इता वेगला point गेटला त्या दुनी points आपन पॉइंट के लिए आणि काई गेटला E equals to 0 आगोदर चाहेचा मजेच काई वेल जर दुन फेक्टर E equals to 0 आए मजे दुनी values तो मला काई लिताई तेल E equals to 0 लिताई तेल मजेच हा point काई करतो Lies on the line E equals to 0 and V is equals to 0 मजेच काई पुचला Every point which satisfies the equation कुंता equation E into V is equals to 0 Lies on the line E is equals to 0 and V is equals to 0 Hence काई पुचला पन दिलिला Statement अपन परदेक्वेश लिए जस्त The equation E into V is equals to 0 Represents The combined equation of line That is E is equals to 0 and V is equals to 0 मजेच फक्त या थेरह मेंदे आपनला काई कराएच है दोन लाइन गेटला आपन E is equals to 0 and V is equals to 0 तेचे और न दुसरे दोन ते तीन पॉइंट्स क्या फक्त तो पॉइंट्स तेया लाइन वर्तिया आहे किवान नाही आपनला पक्त सांगाएच है आणि तेचे और न पॉइंट्स क्या कराएच है E is equals to 0 ये पक्त दोन कंडिशन आपनला इतो पॉइंट्स क्या थेरह मेंदे काई केला आपन शुरुवातिला लाइन E is equals to 0 गेटला तो पॉइंट P गेटला मझें 2 equation satisfy केला E into V is equals to 0 त्यास पॉइंट थेन वी जपिए पॉइंट्स त्यास पॉइंट्स फिवइंट्स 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 फिवश्च जिरो गेटला अनि त्यास ओबत दुष्रा एक वेगला पॉइंट्स फिवश्च गेटला आपन आपन आर x dash y dash अण टेचनु सार सुधा आपन काई प्रोगेल u into v is equals to 0 अशपदतिन ये थेरम आपन प्रोगेलला u into v is equals to 0 हाज अला पहला थेरम आता येचे मदे तुम्हाला एक दूसरी condition दिलेले condition मजे काई और एक definition दिलेले definition कशे बगा तुम्हाला थेरम मधे तुम्हाला प्रते काची डिगरी कीती आश्ली पाईजे सेम आश्ली पाईजे तुम्हाला आपन काई मौन शक्तो homogeneous equation हाशा मौन शक्तो काई मौन शक्तो homogeneous equation बगा काया डेफिनेशन होमोजेनोस इक्वेशन तर होमोजेनेश इक्वेशन आपन के वह मुण शक्तो आत्तास काय सांगितला तर जे डेफिनेशन शुरुवाती लग्यो एन एक्वेशन क्ये अग्वेशन इन एक्वेशन इन एक्वेशन इन एक्वेशन एक्वेशन, chaia, ओमोजे। equation मन्जी त्या दिलेलया equation मदे जेवड़े काई term आहे त्या प्रत्य टर्म ची degree कशी आशली पाईजे तर सेम आशली पाईजे for examples आपन ग्यों for examples x plus y is equals to 0 x plus y is equals to 0 ग्यों शक्ता आपन पाईले टर्म ची डिगरी किते है बगाई तो वन दिलेलया दुसरे टर्म ची डिगरी किते है वन दिलेलया definition काई संक्ति अपली an equation which satisfies degree of each term is same मजे प्रत्य टर्म ची डिगरी कशी आहे same आहे मंजे थे equation काई जाला पर homogenous equation जाला बरोबर है दुसरे के example यह चा मधे काई होईल पहले आ equation त्या पहले टर्म ची डिगरी काई दिलेलया अपनला टू दिलेलया इतो x डिगरी y ची डिगरी 1 प्लस 1 टू जाला त्या सोब बताज इतो y ची डिगरी किते जाली टू जाली मजे प्रत्य टर्म ची डिगरी किशी जाली इतो पन सुद्धा same जाली मजे यह ची डिगरी आपन काई मुन शोकतो दिगरी इस टू अनकी नमबर थ्री ए एक्स क्यूब प्लस थ्री एक्स स्क्वेर वाय प्लस और इक्वस्ट डारेट घ्या जीर। काई के लाता है पहले टर्म ची डिगरी तो माला थ्री दिलेलया है दूसरा एक्वेशन मादे इतो काई दिला टू आनी वन माझे काई जाला थ्री तैची पन डिगरी कुदी जाली तू डिगरी की जाली थ्री जाली माझे पहले टर्म ची डिगरी त्री दूसरा टर्म ची सुदा डिगरी की जाली थ्री जाली मनों हे equation कौन्ट जाला? homogeneous equation जाला जर सम्झा में तुम आला मंटला या equation मदे homogeneous equation ची degree 2 आहे ते equation कौन्चा आहे? तर हे equation आहे x square plus 2hxy plus by square is equal to 0 this is the homogeneous equation of degree 2 in x sin y इतका हो है homogeneous equation of degree 1 in x sin y इतका हो है हो हील homogeneous equation of degree 3 in degree 3 in x sin y मैंजे प्रत्यक equation ची degree की जाली separate जाली मैंजे वेग वेगली जाली त्याच्या वर्नाच अपनला अन्खिनेक थेरम दिलेला है एचा पूर्चा थेरम आनि तो पूर्चा थेरम काई दिलेला है जर दोन homogeneous equation गेटली तुमी काई कराइचे दोन equation गेज़ेत लाइन से कोंते equation of line passing through origin काई गेचे equation of line passing through origin अन्देचे अप्रू गेचे अनि तेचे वर्नाच पूर्चा गेचे homogenous equation of a line काई पूर्चा गेचे homogenous equation of line पन काई सांगितला मे equation of line passing through origin अन्देचे passing through origin मन्जे equation कुंतासत तेचे अगुदर अपन line चा form पाईलेला होता y is equals to mx plus c this is the equation of line पन कुंत slope-intercept form जो slope दिला याने एक point intercept करतो उने यहला पन slope-intercept form पन तो जर यहेचे मदे आपन constant term यह टली ना है मंज़े equation कुंच जाल y is equals to mx is the equation of line passing through origin मंज़े जया equation मदे constant term दिली ली ना है क्या equation ला पन काया मुन शकतो equation of line passing through origin अनी तसाज आपना दूसरा थेरम दिलेला है जर आसे दोन equation तुमाल दिले अन्ट अचा combination जर तुमी केला है तर काय अला पाई जे? Homogeneous equation of degree 2 in x and y अला पाई जे? तर थेरम बगचा statement बगा काय दिलेला है? statement theorem second काय? the combined equation the combined equation of line passing through origin is a homogeneous equation is a homogeneous equation of homogeneous equation of degree 2 degree 2 in x and y मैं जे काय साइचला आपना थेरम में दिलेला? combine करेचे equation कुंते equation combine करेचे? the line passing through origin आणि तेचा उरन प्रूप काय करेचे आपना ला? homogeneous equation of degree 2 homogeneous equation of degree 2 in x and y है आपना प्रूप करेचे मन्जे इतकस homogeneous equation दिलेला अपना ला? degree किते आए? 2 आए? this is the general equation of homogeneous equation of degree 2 तरा तेचे आपना ला किस प्रूप करता है तर शुरूवतिला आपन दोन equation consider कुरूशक्तो let e is equal to a1x plus b1y and which is equal to 0 पहले equation गेटला आपन u दुशरे equation भी a2x plus b2y again which is equal to 0 है दोने equation काशे आपले line passing through origin आपना देले लेट बरोबर है आता यत काई कराएचे आपनाला combine equation कराएचे मन्जे काई कराएचे 1-3 कराएचे महन आपन कसा find out करी शक्तो the combine equation combine equation is कसा combine कराएचे तर u into v is equals to काई गेचा 0 गेचा combine equation मन्जे काई देले ले दोन equation जाएचे ते दोन equation काई कराएचे combine कराएचे मन्जे दोन equation जाएचे multiplication गेचे तर पहले equation काई u a1 x plus b1 y दुषरे equation a2 x plus b2 y and which is equals to 0 दोन equation आपन ले आथा त्या दोन equation जाएचे काई कराएचे combination मन्जेच multiplication कराएचे multiplication आपन कसा करतो पहले टर्म पहले टर्म ला multiply कराएचे मन्जेच काई जाल a1 a2 x into x काई होई x square तरस दुषरी टर्म a1 b2 x y बरुबर है आता दुषरे टर्म लो multiply करा b1 a2 x y and लिएचे आउटी लास टर्म b1 b2 b1 b2 into y square and which is equals to 0 बरुबर है आता इतो दोनी ठीकानी x y common है दोनी ठीकानी काई दिले ले तो माला x y common मंजे जा आपन a1 a2 x square लिला combine b1 a2 मंजे x y भक्त काई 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 इता आपन common काई उर्ते काई b1 b2 into y square which equals to 0 पना आपनला प्रुब काई कराई चे homogeneous equation of degree 2 in x and y मंजे हे equation आपनला प्रुब कराई चे बरो बराई तर कसे करता है तर या equation आपनोला मदे काई लेता है तो या equation मदे आपनला काई लेता है combine कराई चे मदलाण तर substitution गेच substitution काई गेता है तो तर पहली term दुसरी term आणी तिसरा term मदे substitution गेच पहला substitution बगा मंजे पहली values में put करना रहा है put a1 a2 is equals to a पहला term साथी दुसरी term a1 b1 काई एतले पहली term a1 b2 आए a1 b2 आणी b1 a2 which is equals to 2 h ग्या आणी 74 लेली लास्ट आण b1 b2 मंजे ज़ काई b1 b2 is equals to b ग्या याला equation जरा आपनो बन मतला equation 1 therefore equation 1 becomes मंजे त्या equation मधे आपना लाता हे substitution फक्त पुट कराई चै पहली टर्म काई पुट कराई चै a1 2 ha xy and it is 3 families by square and which is equals to 0 अनि हे एक्वेशन कोन चाला? इस एक्वेशन अफ दिगरी टू इन एक्वेशन य य य तेक लक्षात काई केला आपन पासिंग थू ओरीजिन अपना लाइन से एक्वेशन दिलला है अनि ते काई कराइचित परद कमबाइन कराइचा अन्ठेचा वरनाच अपन पुरुख केला नोग्येशन अपट χामजेज ठीक्वेशन अपडिगरी टू इन एक्वेसन य अन्था आपन दोन एक्वेशन गेटला अपन तोन अब बूल्टीबाइशन गेटला अनि हाले लेक्वेशन अपन काड़े अनि हालेला आपन दोन एक्वेशन दिलास्ताना एक एक्वेशन तयार केला है आज आज आपला second theorem दिलेला आता second theorem में एक आएक्वेशन वर्न दोन इक्वेशन तयार कराई चाता है ? एचे पुर्चा धेरम देलेला आपला ? येदेक लिक्सा , माझे एक अपनेले होमजेनस इक्वेशन देला है ? ते वहमजेनस इक्वेशन वर वर न आपनाला दूसरे दोन इक्वेशन प्रूप कराईच्या आन्थे दोनी एक्वेजिशन के सच असलिपाईजेत, पासिंग ठ्रू ओरीजीन असलिपाईजेत, कशे पासिंग ठ्रू ओरीजीन, आन्टेचा मादे एक कंडिशन अपनला प्रोग कराएचे, बगू कंडिशन अपनला कुनते है, यार चेरेम मदे करे मिद्ट नउसक्त है ज़ा जा लेर निले दुनी पन करिक्षान डियों G आजिक यार ना हिए ऑर्थी काय प्रू कराएचा है? एका एक्वेशन वरना दोन वैल्यूद अपनाला प्रू कराएचा है बगवाता अपनाला कसा करता है तो सुरुवातीला स्टेटमेंट मगा काय गेचा? स्टेटमेंट काय? होमजेनश एक्वेशन थेरम थर्ड थर्ड थेरम गेचा ला काय? तो हमजेनस ईक्वेशन हमजेनस ईक्वेशन अप डिगरी टू इन X and Y काय लिला? हमजेनस ईक्वेशन अप डिगरी टू इन X and Y is A is a line, is a line passing through origin, काय मानेचा, passing through origin, if H square minus AB is greater or equal to 0, condition तुमाला काय दिलेले, H square minus AB is equal to 0, आगोदर चे थेरम मेंदे काय केला होता, आपन, कंबाइन एक्वेशन केला होता, ओरीजिन चे एक्वेशन वरन, आणि तेचे वरना आपन, होमोजेनिस एक्वेशन आप डिगरी 2 in X and Y, मुझे दोन एक्वेशन गेटले, एक एक्वेशन तायर केल, आता ही तकाय कराएचा है, the homogenous equation of degree 2 in X and Y, इजे pairs of line passing through origin, आशा आपनाला मनता है, इजे pairs of line passing through origin, आण तेचा मदे एक condition काय, H square minus AB is equals to 0, आणि हा थेरम फार्म अत्वाचा आहे, एतों लक्षाथ, काय कराएचा आता, होमोजेनिस एक्वेशन वरन, दोन पेर साफ लाइन चे एक्वेशन तुमाला find out कराएचा आहेच, एतों लक्षाथ, आता में पहले एक्वेशन कंशिडर करना, शुर्वतिला, कोंते एक्वेशन, चुंसिडर थे हमोजेनिस एक्वेशन, चुंसिडर थे हमोजेनिस एक्वेशन, एक्वेशन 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 एक्वेशन, plus 2HXY plus BY square and which is equals to 0 या equation ला आपन काय मोनो equation 1 मैं जाता homogeneous equation लेले तैचे अरुना काय प्रू कराईचा अपनला इजे pairs of lines passing through origin प्रू कराईचा काय कराईचा है pairs of lines passing through origin प्रू कराईचा है तर याचा मैं दिमी पहली case गेतो case number first अती तैचे अपनला एकुन दोन case गेचे बीज इकवस to 0 and बीज नोट इकवस to 0 जर पहली वेले अपन गेटली we can put बीज इकवस to 0 therefore equation 1 becomes equation 1 is equation 1 काय वेल या equation मैं अपनला काय प्रू कराईचा है पुट काय कराईचा है तर बीज इकवस to 0 पुट कराईचा है equation x square plus 2h xy which is equal to 0 मैंजी ही वेल्यू आपन काय पुट के लिए 0 पुट के लिए या दोनी equation मैं अपनला काय पुट के लिए x plus 2h is y and which is equal to 0 या दोनी equation मैं अपनला कॉंस्ट तर्माली आहे का नाही मन्जे थे equation काईचा जाले equation of line passing through origin मैंजी काय लिएता है तर is a line is a line passing through passing through origin मैंजे फक्त एक कंडिशन आपन गिटली कोंती तर B is equals to 0 आन तेचा उरन प्रूव केला B is equals to 0 पुट केला तर वैल्यूज काय देली फक्त एक्स कॉमन काडला आनि दोनी फैक्टर्स आपन काय केले equals to 0 कॉंस्टन डर्माली आहे मैंजे is equation of line passing through origin आता ही वैल्यूज आपन डाइरेक्ट केले दुसरे वैल्यूज मेंदे कसा कराइचा है तर तुमाला वैल्यूज B is not equals to 0 गेच मैंजे B ची वैल्यूज 0 गेची ना ही आनि equation प्रूव कराइचा है ही condition second condition फार्मात वाचे ही condition आली पाईजे पहला condition मेंदे तुमी डाइरेक्ट वैल्यूज पुट करू फाइंड आउट करू शक्ता पना ता ही तो second condition फार्मात वाचे कशी ती लक्षाद गया एकड़ बगा का है case second case second मेंदे आपना का एकराइचा है put B is not equals to 0 therefore equation 1 is पहला equation मेंदे का एकराइचा है B is not equals to 0 गेटल तर equation first कशा होईला आनि थी वैल्यूज आपना ला कशा ली ताही तर equation 1 कशा लीएच तर में आता equation 1 लीएचा है थोड़ा से वेगले लेना कशा पहली टर्म आनि सेवर्ची टर्म alternate कराइच कशी शुरुवा तिला पहली वैल्यूज गेटली B y square plus 2 h x y plus a x square which is equals to 0 पहली कंदिशन काई के लिए आपन b x square plus 2 h x y plus a x square and which is equals to 0 इता काई करा multiply by b b न multiply करा काई कराइचा है multiply by b यह एक्वेशन ला काई कराइचा है b न multiply कराइचा तो लो वैल्यूज काई बत b न multiply करा b square y square पहले टर्म ला multiply केला दुसरी टर्म बहा काई 2 मैं multiply करतो b into y दुसरी वैल्यूज रिली h x दुसरी वैल्यूज a b x square and which is equals to 0 इता लीतिवर्स कासलीला बहागा 2 a चानी x इता लीला इता b न multiply केला बहाँज बी वायाला अनि प्लस a b x square which is equals to 0 आता इता तुम्हाला formula थोड़ाशा वेगला गेचा है कोंता जरे a square minus b square आसे हेल तर formula आपन कोंचा गेतो दोन factors मैंज एक पहला ब्राकेट प्लस दुसरा ब्राकेट कासा गेचा है minus आशा पदतिना आपनाला हे formula मज़े values find out कराईचा तर त्या साथे आपनाला perfect square आता गोदर केला पाईचे मज़े values आपनाला plus करता हेल आणि minus करता हेल मनजेच त्याथा perfect square आपनाला करता हेल कसा ते बगा पहली values अन्दूसरी value आज इतीज लिया 2 into by plus hx plus आता a plus b bracket square आपन काया लितो a square plus twice a b plus b square लितो आता ही तकाया लिला हे a square आला twice a आला हे b पना हे a मनजे काया by आपनाला हे 2 as it is आया मनजे b values आपनला हे तकोंती आली पाईजे by far गालनुसर तर hx आली पाईजे आपने hx सापन काया लितो square लिला है hx सापन काया लिला है square लिला है मनजे कासल लिता हे तो h a square x square minus h a square x square and plus a b x square which is equals to zero काय केला इता ही values प्लस केले इता माइनस केले आने यह शेवर्ट ची value as it is लिले मांजे पहली values अपने लगाए लीता है तो इही पूर्ण perfect square लीता है तो कौनता by plus hx bracket square लीता है by plus hx bracket square और दुसरा equation मदे का लीता है तो x square common करता है मांजे minus x square common करला तरूरते का है h square minus ab and which is equals to 0 पहली values समझ लीका पर फिट square लीला दुसरी values भकत x square common करला h square minus ab रहला और which is equals to 0 आलेला है आता माला formula मादे पूट कराएचा है मांजे a square minus b square चा a square ची term माजा कराएचे आता ही term भकत b square चा सुरूपा मेदी माला लीता है तर कस लीता है बगा by plus hx bracket square जाला याचा मिलीला x into root h square minus ab bracket सा square माला लीता है तो काहलीला x into root h square minus ab bracket square multiply केला तर याचा x square root and square कैला तर मांजे इस का आला h square minus ab आला बरोबर है आता दोन values तुमचे अगडा लेया a square minus b square मांजे दोन values लेया h q value is plus h q value is minus a the plus values मेली तो by plus hx plus दुश्य वाचे वाचे डूट h square minus ab तर लुश्य दुमचे अगड़ धुचे पर लेया दोन बगा by plus hx अधा प्लस चाह विज गाले है चे माइनस माइनस X इन्टो रूट H स्क्वेर माइनस AB इस इक्वास तो 0 आने जर दोन फैक्टर इक्वास तो 0 आस्तील तर आपना लगाय लिता है तो दोनी वैली इक्वास तो कायले हा 0 लिया फक्त इतकाय करा प्लस रूट H स्क्वेर माइनस AB आने BY इक्वास लिया प्लस BY इच्वास तो 0 इस आली वैली आपनी पाईली प्लस दुष्री वैल्यूज एच्वास च्वेर माइनस माइनस H स्क्वेर माइनस AB plus by which is equals to 0 या दोनी equation में आपना constant और माले का नहीं मंजे छे equation कशे जाले is the equation of line passing through origin का यह लिए शक्तो is equation of line passing through origin ये तेक लक्षात शी टर्म फार महत्वा चाहे कि पहली केस तुम्हे डारेक्ट लिउशक्ता B is equals to 0 ये फक्त X कौमन काड़ला वे दोन वैल्यूज आपना लिताई तील पर ये चामदे लिते वैले सेज़ आपन काईगाई केले शुरुवा तिला पोस्ट एक्वेशन लास्ट एक्वेशन अल्टरणियोट केले त्यांँन अंतर B न मल्टिपलाई केले प्रत्येक वैल्यू दला B न मल् Preplai केला अंतर आपना लिता A प्लस B ब्राकेट स्क्वेर ताप फार्मल ही टर्मापन पलस निज माइनस केले अनि ही value जले अपली perfect square यह चा मदे फक्ता आपन x square common काड़ा h square minus e भी रहला अपन मला formula a square minus b square चली एच है अनि second term ला सुद्धा मी काइके ला b square चा formula दे लिला अनि दोन brackets separate लिले 1 plus 1 minus अनि कि त्या सोब तच x common काड़ा plus by लिला दुषरी values पन x common काड़ा दुषरी values लिले अनि दोन equation अपनला काइली ताथ e is equals to 0 मज़ेत काई प्रूप केला अपन e is the equation of line passing through origin यतेगे लक्षा मदे theorem पहला दुषरा आनि तिसरा दुषरा theorem जो गेटलेला अपन त्या दुषरा theorem मदे दोन equation दिलास्ताना एक homogenous equation तायर केला आनि थेरम नंबर 3 मदे आपन काई केला एक homogenous equation दिलास्ताना दोन equation प्रूप केले दोन equation कशे होते equation of line passing through origin होते आनि आता पुर्चा लेक्षर्स मदे आपनला है जालेले थेरम ओरती आपनला example स्वाल कराईचे मजेच combine equation separate equation आपनला find out कराईचे combine मजेच दुषरा थेरम नंबर दोन equation दिलास्ताना एक equation तायर करा आनि तिसरा आचा मदे काई कराईचे एक equation दिलास्ताना दुषरे दोन equation आपनला प्रूप कराईचा है समस्ता एती लक्षा मदे बाकी सा आपन exercise 4.1 आपन second lectures मदे ग्यो Thank you